For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Movies Adda. सल्मान खान अक्सर इंडस्ट्री में newbies को चांस देते हैं और उनकी home production notebook में भी उन्होंने नए चेहरे लॉंच किये हैं. जी हा, सल्मान खान ने इस फिल्म के साथ मोनीश बहल की बेटी प्रनूतन बहल और अपने दोस्त के बेटे जहीर इकबाल को दिया है डेब्यू करने का चांस. अब इस मूव से इंडस्ट्री को दो नए जेम्स तो मिल ही गए लेकिन साथ ही उन्हें डर है कि कंगना उन पर नेपोटिसम का इल्जाम लगाएगी. ऐसे में फिल्म नोटबुक के ट्रेलर लॉंच के बाद सल्मान ने स्टेज पर इन दोनों डेब्यूटांस की तारीफ की, कुछ हसी मजाख किया और टीम को विश करते ही वहाँ से चले गए. इस मूँव से मीडिया हैरान रह गई क्योंकि सल्मान हमेशा इवेंट के बाद एक मीडिया क्वेस्चन और आंसर राउंड का हिस्सा होते हैं और दिल खोल कर बाती करते हैं. लेकिन इस बार सल्मान ने ट्रेलर लॉंच करते ही इवेंट से एक्जिट कर लिया और ये देखकर सभी को लग रहा था कि वो मीडिया को इसलिए अवाइट कर रहे हैं कि वो कंगना के साथ नेपोटिजम को लेकर किसी कॉंट्रोवर्शल डिसकशन का हिस्सा नहीं बनना च चाते हैं तो सल्मान की इस मूव के बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं